नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का टाइटल है the tale of custard the dragon, जिसके राइटर हैं फ्रेडरिक नैश, जो कि एक अमेरिकन पोएट थे। उन्हें अपनी ह्यूमरस पोएट्री के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों, ये पोएम एक बलाड है जिसे 14 स्टैंजाज में लिखा गया है। मैं एक एक करके आपको सबका एक्सप्लेनेशन देते हुए आगे बढ़ूंगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं और बढ़ते हैं अपने फर्स्ट स्टैंजा की ओर। Belinda lived in a little white house with a little black kitten and a little grey mouse and a little yellow dog and a little red wagon and a realio trulio little red dragon. दोस्तों, इस स्टैंजा में पोएट बताता है कि एक छोटी लड़की है जिसका नाम है Belinda. वो अपने छोटे से वाइट हाउस में रहती है। उसके साथ कुछ क्रिएचर्स यानी उसके कुछ पेट भी हैं जो उसी के साथ रहते हैं। एक है उसकी छोटी काली बिल्ली, एक है ग्रे माउस, एक है येलो डॉग और एक है छोटी रेड वैगन यानी जो अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, और एक है असली का ड्रैगन। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं अपने सेकंड स्टैंजा की ओर। Now the name of the little black kitten was Ink and the little grey mouse she called him Blink and the little yellow dog was sharp as mustard but the dragon was a coward and she called him Custard. इस स्टैंजा में पोएट अपने सारे एनिमल्स का नाम बताता है। वो कहती है कि ब्लैक किटन का नाम है इंक, ग्रे माउस का नाम है Blink, येलो डॉग का नाम है मस्टर्ड क्योंकि मस्टर्ड भी येलो कलर का होता है, और वो ड्रैगन जिसे सब डरपोक समझते हैं उसका नाम है Custard. आइए दोस्तों अब अपने थर्ड स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। Custard the dragon had big sharp teeth and spikes on top of him and scales underneath, mouth like a fireplace, chimney for a nose and realio trulio daggers on his toes. यहाँ पोएट ड्रैगन का डिस्क्रिप्शन देते हुए बताती है कि उसके बड़े-बड़े शार्प टीथ हैं और उसकी स्किन पर ऊपर स्पाइक्स हैं, उसके लोअर पार्ट में स्केल्स हैं जो उसकी स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए हैं। उसके माउथ को फायर प्लेस से कंपेयर किया गया है क्योंकि उसके मुंह से वो जब चाहे आग निकाल सकता है। उसकी नोज को चिमनी से कंपेयर किया गया है जो कि स्मोक पास करने के लिए यूज़ होती है, और उसके पैरों को शार्प नाइफ से कंपेयर किया गया है। आइए दोस्तों अब अपने फोर्थ स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। Belinda was as brave as a barrel full of bears and Ink and Blink chased lion down the stairs. Mustard was as brave as a tiger in a rage but Custard cried for a nice safe cage. तो अब पोएट सारे कैरेक्टर्स की इनर स्ट्रेंथ और ब्रेवरी के बारे में बताता है। वो कहता है कि Belinda इतनी ब्रेव है जितने मिलकर बियर्स का ग्रुप होता है। इंक और Blink इतने ब्रेव हैं कि वो लायन का शिकार कर सकते हैं। Belinda का डॉग इतना ब्रेव है जितना कि एक एंग्री टाइगर होता है। लेकिन अगर इन सब के बीच Custard की बात करें तो वो ब्रेव नहीं है। वो हर चीज़ से डरता है कि उसे हमेशा एक सेफ केज चाहिए होता है।
आइए दोस्तों, अब अपने फिफ्थ स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। Belinda tickled him, she tickled him unmerciful. Ink, Blink and Mustard they rudely called him Percival. They all sat laughing in the little red wagon at the rulio trulio cowardly dragon. Belinda उस ड्रैगन को बड़े ही गंदे तरीके से टीज करती है, यानी छेड़ती है, जिसे देखकर इंक, ब्लिंक एंड मस्टर्ड उसका मजाक उड़ाते हैं और उसे नाइट पर्सिवल से कंपेयर करते हैं, जो कि एक योद्धा था लेकिन बिना करेज के भाग खड़ा हुआ था। वो सब उसे छेड़ रहे थे और उसका मजाक बना रहे थे। आइए दोस्तों, अब अपने सिक्स स्टैंजा की ओर बढ़ते हैं। Belinda giggled till she shook the house, and Blink said weak which is giggling for a mouse. Ink and Mustard rudely asked his age when Custard cried for a nice safe cage. Poet बताता है कि Belinda इतनी जोर से हंसी कि उसकी वॉइस पूरे घर में इको करने लगी। ब्लिंक जो कि एक माउस था, वो वीक साउंड निकालने लगा जैसे चूहे निकालते ही हैं। दूसरी ओर इंक एंड मस्टर्ड ड्रैगन को छेड़ने के लिए उसकी एज पूछते हैं, जब भी वो एक सेफ केज यानी एक सेफ पिंजरे की डिमांड करता है। आइए दोस्तों, अब अपने सेवन स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। Suddenly suddenly they heard a nasty sound and Mustard growled and they all looked around. Meowch cried Ink and oh cried Belinda, for there was a pirate climbing in the window. अचानक से जब सब उस ड्रैगन का मजाक बना रहे थे, उन्हें एक आवाज़ सुनाई दी, किसी के आने की। उन्होंने देखा कि एक pirate यानी समुद्री डाकू दीवार चढ़कर विंडो से अंदर आ रहा था। डॉग उसे देखकर भौंका, किटन ने म्याऊं किया, Belinda चिल्लाई ओह, क्योंकि सब एकदम से डर गए। आइए दोस्तों, अब अपने एट स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। Pistol in his left hand, pistol in his right, and he held his teeth a cutlass bright. His beard was a black, one leg was wood, it was clear that the pirate meant no good. इस स्टेंजा में पोएट ने pirate के अपीयरेंस को डिस्क्राइब किया है। वो कहता है कि pirate के दोनों हाथों में पिस्टल थी और एक छोटी तलवार भी। उसकी तलवार उसके दांतों में फंसी हुई थी। उसकी काली दाढ़ी भी थी और उसकी एक टांग जो कि लकड़ी की थी, उसका मतलब वो फिजिकली डिसेबल्ड था। लेकिन फिर भी उसे देखकर सब डर गए थे क्योंकि वो सबको हार्म पहुंचाना चाहता था। आइए दोस्तों, अब अपने नाइन्थ स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। Belinda paled and she cried help help, but Mustard fled with a terrified yelp. Ink trickled down to the bottom of the household and little mouse Blink strategically mouse holed. अब जब सबने pirate को देखा तो सब डर गए। Belinda तो इतनी डर गई कि वो पीली पड़ गई और हेल्प के लिए चिल्लाने लगी। मस्टर्ड डॉग भी हेल्प के लिए चिल्लाने लगा। इंक किटन घर के बिल्कुल नीचे चली गई और माउस ब्लिंक अपने छोटे से बिल में चला गया अपने आप को बचाने के लिए। आइए दोस्तों, अब हम अपने टेंथ स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं।
But up jumped Custard snorting like an engine, clashed his tail like irons in a dungeon. With a clatter and a clank and a jaggling squeam, he went at the pirate like a robin at a worm. जहाँ सब कैरेक्टर्स अपनी बहादुरी का प्रदर्शन कर चुके थे, तब dragon ने बड़ी ही अनएक्सपेक्टेड चीज़ करी। वो सीधा pirate के ऊपर कूद पड़ा और ऐसी साउंड निकालने लगा जैसे कि एक इंजन प्रोड्यूस करता है। यही नहीं, उसने अपनी पूंछ ज़मीन पर हिट करी और वो भी पूरी ताकत से, जिससे ऐसी साउंड आई जैसे कि एक मेटल की होती है, और उसने उस pirate के ऊपर धावा बोल दिया। आइए दोस्तों, अब अपने इलेवन स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। The pirate gaped at Belinda's dragon and gulped some grog from his pocket flagon. He fired two bullets but they didn't hit and Custard gobbled him every bit. वो pirate dragon का ये रिएक्शन देखकर इतना शॉक हो गया कि उसका मुंह खुला का खुला ही रह गया। अपनी ताकत वापस हासिल करने के लिए उसने अपनी पॉकेट से अल्कोहल निकाल कर पिया और अब जब उसमें हिम्मत आई तो उसने दो बुलेट्स dragon पर फायर कर दी, लेकिन वो मिस कर गई और देखते ही देखते Custard the dragon ने उसे चबा चबा कर ख़त्म कर दिया। आइए दोस्तों, अब अपने ट्वेल्थ स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। Belinda embraced him, Mustard licked him, no one mourned for his pirate victim. Ink and Blink in glee did gyrate around the dragon that ate the pirate. Belinda ने dragon को हग कर लिया और Mustard भी उसे चाटने लगा। कोई भी pirate की मौत पर दुखी नहीं था। दोनों Ink और Blink dragon के चारों ओर खुशी से घूमने लगे, यानी सारे कैरेक्टर्स खुश हो गए और dragon के लिए अपना ग्रेटिट्यूड शो करने लगे जिसने उन्हें बचाया था। आइए दोस्तों, अब हम अपने थर्टीन स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। But presently up spoke little dog Mustard, I would have been twice as brave if I had not been flustered. And up spoke Ink and up spoke Blink, we would have been three times as brave as we think. And Custard said, I quite agree that everybody is braver than me. जब सबने dragon का thank किया और अपना लव उसके लिए शो किया, सबका माइंड dragon को लेकर चेंज हो गया। उन्हें याद आया कि कैसे वो उस डरपोक dragon का मजाक बनाते थे। अब सब उसे प्रेस करने लगे। एक बार को डॉग बीच में बोला, वो तो कुछ कंफ्यूजन हो गई, मैं कुछ कर नहीं पाया, नहीं तो मैं Custard से दुगना brave हूँ। और फिर Ink और Blink भी बोल पड़े, हाँ हाँ, हम भी तो Custard से तीन गुना brave हैं। और उनकी इस बात पर dragon फुली एग्री हो गया और कहा, हाँ भाई हाँ, तुम सब मुझसे ज़्यादा पावरफुल और brave हो। आइए दोस्तों, अब हम अपने लास्ट और फोर्टीन स्टेंजा की ओर बढ़ते हैं। Belinda still lives in her little white house with her little black kitten and her little grey mouse and her little yellow dog and her little red wagon and her really truly little pet dragon. Belinda is as brave as a barrel full of beers, and Ink and Blink chase lion down the stairs. Mustard is as brave as tiger in a rage, but Custard keeps crying for a nice safe cage.
और आखिर में पोएट फिर वही सेम लाइंस दोहराता है कि फिर से सब वैसा ही हो गया और लाइफ वैसे ही शुरू हो गई। Belinda उसी छोटे वाइट हाउस में रहती है, Ink, Blink और Mustard के साथ। और हाँ, Custard भी साथ ही है। सबके सब brave हैं, लेकिन Custard अभी भी डरपोक है और एक सुरक्षित पिंजरा अपने लिए ढूंढता रहता है। तो दोस्तों, यहाँ पे इस वीडियो का explanation ख़त्म होता है। उम्मीद है आपको इस वीडियो का explanation समझ में आ गया होगा। आपसे मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए Khel Khel Me Gyan। Okay, thank you.